स्वच भारत हमारा प्रोग्राम है उसका फेस टू चल रहा है जिसमें हमें ODF Plus अटेन करने के लिए हर ग्राम में हर विलेच में हमें इसका रिक्वाइड इंफ्रास्ट्रक्चर क्रियेट करना है अगर इंफ्रास्ट्रक्चर की में बात करूं तो हमें compost bits बनानी है, वेस्ट का डिस्पोजल के लिए जो segregation facilities बनानी है, उनका वेस्ट कलेक्शन segregation का mechanism बनाना है, तो यह सब काम हमें फेस टू में करना था, अब फेस टू में हमने विलेज सानिटेशन प्लान्स बना लिया है, उसके आगे की जो कारवाईती वो हमने शुरू की एर्थ मार्च को, इंटरनाशनल विमन स्टेपे हमने हर डिस्ट्रिक्ट में दो-दो ग्राम पंचायत ऐसी से लेट की, जहां पर हमारी लेडी सार पंचे से, और हमने उस दिन एक पाइलेट लॉंच किया, जिसमें कि हमने एक मॉडल उनके सामने रखा, और उस मॉडल को आगे ले जाने के लिए ये ट्रेनिंग प्रोग्राम है, जो आज हम यूनिसेफ की मदद से कर रहे हैं, गब्मेंट उफ इंडिया हमें इसमें पूरा सपोर्ट दे रहे हैं, और मैं उम्मीद करती हूँ कि ये प्रोग्राम उस पाइलेट के सारे आस्पेक्ट को कवर करेगा, और हमें पूरी तरीके से गाइड करेगा, जिससे हम वो पाइलेट सक्सेस्फुल करें, और उसके बाद हम इस प्रोग्राम को पूरे यूटी में डोल आउट करते हैं इसका benefit कर रहे हैं सवच भारत हम यहां पर बात करते हैं हर गाउँ सवच गाउँ यह हमारा objective है जो हमें सब को attain करना है तो जेनके में भी हम यही कोशिच कर रहे हैं कि हर गाउँ सवच गाउँ पर लिए